हेलो गाइज आपसादी का स्वागत है हमारी यूटीब चैनल पर आज संडे है और आज मौसम बहुत बढ़िया हो रहा था तो हमने सुचा कि हम डैम पर चलते हैं सुबह के साथ बज़ रहे हैं और हम यहां रहते हैं सनुकते हैं रेसिगंसी में और यह हमारी कार है हम कार से अच्छा मौसम हो रहा है और देखो यहां कित्ती बड़ी-बड़ी विल्डिंग है हम इसी कॉलानी में रहते हैं मौसम बहुत ही बड़ी है वीडियो करेंट तक जरूर देखना स्किप मत करना हम आपको लोर मैनल डैम पर ले जा रहे हैं कितनी हायाली हो रही है और यहां कित्ते अच्छे रोड देखो इदम नए नए रोड बने हम करीम नगर में रहते हैं करीम नगर अंडर स्मार्ट सिटी आता है और देखो हम डैम पहुंच गए यह लोग तोगा है जीरहा लोग मैनल डैम बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है यह करीब तीन किलोमीटर लंब है देखो कितनी हर्याली हो रही है और कितना अच्छा मसम हो रहे है यह डैम पानी से फुल भरा हुआ है इसके चार गेट खोल दिए गया है और वो चारो गेट आपको आगे की वीडियो में दिखाएंगे देखो कितना संदर ना जा रहा है एक दो समझती करह रहा है दिख रहा है यहां पहाड भी है देखो कितना अच्छा नजारा है एक साइड पहाड एक साइड पानी एक साइड पेड पौदे और ठंडी ठंडी हावा चल रही है देखो यह डैम के अंदर मंदिर है छोटा सा हम वो भी दिखाएंगे अब यह आगे की वीडियो में स्किप मत करना बिल्क कितना सुन्दर लग रहा है आप भी इंजाय करें होंगे वीडियो को हमें तो यहां बहुत इंजाय किया था वीडियो को स्किप मत करना आगे बहुत सुन्दर सुन्दर नजारे दिखाने वाले आप लोगों को तो हम गाड़ी से नीचे दर गए हैं और यह हम कॉटन कैंडी लेने आ गए हमें कॉटन कैंडी बहुत अच्छी लगती हम तीनों भाई भेनों को तो हम ले रहे हैं देखो तो मेरे पापा यहां एक्सरसाइज कर रहे हैं यहां सोबे सोबे बहुत सारे लोग गूमने आते हैं साइक्लिन करते हैं और वो रहे हम तीनों भाई हैं मजे से कॉटन कैंडी खा रहे है हम अब आपको मंदिर दिखाने भी ले चलेंगे देखो यहां बच्चे साइक्लिन कर रहे हैं तो देखो अब हम मंदिर किताव जा रहें नीचे बहुत ही ठंडी ठंडी हवा चल रहे थी और देखो किता अच्छा नजारा हो रहा है यहां चार तरफ हयाली और पानी और यहां बोटिंग भी करते हैं यहां मचली भी पकड़ते हैं बहुत सारे लोग बोटिंग भी करने आते हैं देखें एक दर समुद्र के जैसे बहुत ही अच्छा लग रहा है देखें बुल्पनी से बहा है पानी से बहा है पानी से बहा है अब मंदिल जा रहे हम मंदिल के पास पहुच गहें और यहां कि तो यह नजारा और भी अच्छा लगने लगा चारो तरफ पानी पानी और उसके आगे पहाड पानी के अंदर भी पेड उग रहे हैं कितने बड़े बड़े पेड़ और एकदम समुद्र जैसी वाइब्स आ रहे हैं यहां कितनी अच्छी लहरे आ रहे हैं एकदम बड़ी बड़ी समुद्र के जैसी लहर आ रहे थी और देखो कितने बड़े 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 बड़तन है यहां यहां इसमें खाना बनाते हैं मंदर के प्रशाद के लिए और देखो उस पार वहां डैन है और वहां कुछ लोग बोटिंग कर रहे थे और यहां मंदर को भी दिखा रहे हैं और यहां मंदर को भी दिखा रहे हैं आपको अंदर से तो यह गंगा मैय को छोटा सा मंदिर है देखो यहां नंदी है और यह रही गंगा मैया यहां कुछ प्रोग्राम चल रहे तो खाना बनाने के लिए बहुत बड़ी बड़ी बरतन थे अभी वह उसमें खाना बनाएंगे देखो बहुत जोड़ से हवा चल रही थी वहां ठंडी ठंडी और यहां हम वाफिसे डैम की तरफ जा रहे हैं देखो किती हर्याली हो रही है कितना अच्छा नजारा है एक तरफ पानी तो दूसरी तरफ हर्याली और यहां बीच में रोड़ है यहां बहुत सारे लोग आते हैं नजारे को इंजाय करने के लिए कितने सुन्दर बादल हो रहे हैं और वो एक स्टेडियम है वहां कितनी हर्याली हो रहे है वहां की तरफ भी पाड़ है चार तरफ पहाड़ों से घिरा हुआ है और हर्याली और पानी भरा हुआ है देखो करीन अगर सिटी किती खूबसूरत है देखो यहां पानी है और पीछे की सार्ट भर्यानी है कितना अच्छा है अच्छा नजारा हो रहा है उपर वादल किती संदेरों चारों और पहाड़ है और हम यहां फोटों खीच रहें है उप और एधितेरों है वीडियो में अंतक बने रहे हैं बहुती सुन्दर नजार है वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना हम आपको वो चार गेर जो खुले हैं वो भी दिखाएंगे आगे देखो कितना अच्छा नजार है यहां पानी बहुत गहरा गारा है कि चारो और से बहुती अच्छे वाइब सार है अगर आपको समुद्र का मजा लेना है तो यह जगा भी एकदम समुद्र के वाप्स देती है यह जगा जगा रुक के रिकवाने का इंजार्मेंट ले रहें कि यहां से बिलकुल जाने का मन नहीं हो रहे हैं कितना अच्छा मौसम हैं कितनी हर्याली है और पानी भर हुआ है बहुत ठंडी-ठंडी हवा रही है बिलकुल जाने का मन नहीं हो रहें कितना सुन्दर नजार है आगे की साइड पार्क भी है वहां जहां बड़े-बड़े पेड़ दिख रहे है वह पार्क की वीडियो हम कभी और दिन बनाएंगे पार्क की वीडियो हम पार्क दिखाने है देखुँ यह पीड है वहां उसके दूसरी तरफ पार्क है बहुत ही बड़ीय पार्क है आपका दूसरी वीडियो में दिखाने है पार्ट तू में कितना सुनले नहाशार है वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक नहीं किया हो तो बने रही है हमारे साथ देखो यहां बहुत सारे लोग फोटो फीच रहा है मज़े ले रहा है इस डैम का हर दिन बहुत सारे लोग आते रहते हैं यहां पर यहां बहुत सारे आइस्क्रीम के ठेले भी है क्योंकि बहुत सारे लोग आते रहते हैं यहां आइस्क्रीम खाते हैं और इंजॉय करते हैं पार्टू में हम आपको डैम का गेट दिखाएंगे थैक्स वर वाचिंग लाइक शेयर और सब्सक्राइब बाई